हेलो दोस्तों स्वागट है आप सब का आपके चनल आरियन ग्लोयरी में और इस वीड़ो में हम आपनों को बताएंगे जो बच्चे होते हैं उनके पैरेंट्स जब स्कूल में अड्मिशन के लिए लेकर जाते हैं तो कैसे कोशस पुटप किये जाते हैं यासे हम ही हैं अब मे नाम क्या है वाट इस योर नेम तो नेम में होता है आपका नाम मतलब योर है तो आपका आपका नाम तो जैसे मेरा ही नाम है तो आप आप बता पाएंगे कि माइन एम इस आरियन ग्लोरी आपका जो भी नाम है आप वहां पर बता पाएंगे तो हमारा नेक्स्ट कोश्टन ह What is your mother name? तो इसका मतलब मदर मिस होता है मम्मी और मदर नेम तो मतलब मम्मी का नाम तो मिसेज जो भी आपके मम्मी का नाम है और हाँ एक बार जरूर रहाद रखेगा कि मम्मी या पापा के नाम के आगे मिस्टर मिसेज जरूर लगाया जाता है यदि पापा का नाम हो तो पापा के नाम के पहले मिस्टर लगाया जाता है यदि मम्मी का नाम हो तो मम्मी के नाम के पहले मिसेज लगाया जाता है पापा पाम्मी यह नहीं जो भी बड़े हैं उनके आगे मिस्टर लगाया जाता है या फिर मेसेज जैसे हिंदी में हम कहते हैं कि पाप के नाम के आगे लगाते हैं स्री और मम्मी के नाम के आगे लगाते हैं श्रीमती तो अब हमारा next question है what is your father name तो आप कहेंगे my father name is Mr. जो भी आपके father का नाम है हमारा next question है how many have you brother and sister इसका मतलब आपसे पूझा जा रहा है कि आपके brother कितने हैं और sister कितने हैं तो आप यहाँ पर बता सकते हैं माले जाए आपके एक भी ब्रदर नहीं है तो आप क्या करेंगे और एक भी sister भी नहीं है तो आप क्या करेंगे तो आप कहेंगे I have no brother and no sister माले जाइ आपके brother भी है और sister भी है तो आप पहेंगे I have two sister जितने भी sister है अप कहेंगे कि I have two brother जितना ब्रदर है आप वहाँ पर बताएंगे अब माली जाहिए कि sister नहीं तो आप बताएंगे I have two brothers जितने भी brother हो and no sister अब माली जी कि sister है लेकिन brother नहीं है तो आप क्या करेंगे कहेंगे I have no brother and two sister अब हमारा next question है कि what do you your mother इसता मतलब कि आपकी ममी क्या करती है तो आप यहां पर बताएंगे कि my mother is a housewife आपकी ममी अदि घर का काम करती है तो आप बताएंगे my mother is a housewife माली जी वो nurse है डॉक्टर है तो आप बताएंगे my mother is a nurse my mother is a doctor अब हमारा next question है कि what do you your father इसका मतलब कि आपके father मतलब पापा क्या करते हैं तो आप यहां पर बताएंगे my father is a doctor माली जी आपके father doctor है तो आप कहेंगे my father is a doctor teacher है तो कहेंगे my father is a teacher मतलब जो भी उनका पद है आप वहां पर बताएंगे अब हमारा next question है कि where do you live in इसका मतलब कि आप कहां रहते हैं अब हमारा next question है कि how many color इने rainbow इसका मतलब कि rainbow में कितने colors होते हैं तो आप यहां पर बताएंगे कि there are seven colors इने rainbow फिर उसके बार आप colors के नाम बताएंगे तो seven colors होते हैं कौन-कौन से red, blue, green, yellow, violet, indigo, orange हमारा next question है कि do you know about counting इसका मतलब क्या आपको counting आती है तो आप यहां पर कहेंगे yes I know यदि आपको counting आती है तो आप कहेंगे yes I know यदि आपको counting नहीं आती है तो आप कहेंगे no अब जैसे आपको आती है तो आप कहेंगे yes I know अब teacher आपसे बोलेंगी कि please tell me इसका मतलब आप सुनाइए आपको जहां तक counting आती है आप वहां तक सुनाएंगे हमारा next question है How many alphabet in English? तो इसका मतलब आपसे पूछा जा रहा है कि English में कितने alphabet होते हैं तो आप कहेंगे कि 26 alphabet There are 26 alphabet in English अब माली जो teacher आपसे पूछेंगी कि Yes, I know about English alphabet इसका मतलब क्या आप English alphabet के बारे में कुछ जानते हैं तो आप यहाँ पर कहेंगे Yes, I know इसका मतलब कि हम English alphabet के बारे में जानते हैं तो teacher बोलेंगी Please tell me तो इसका मतलब आप सुनाएंगे A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z हमारा next question है कि How many days of week इसका मतलब कि one week में कितने days होते हैं तो आप यहाँ पर बता पाएंगे कि there are seven days in a week इसका मतलब कि one week में seven days होते हैं फिर इसके बार आप days के नाम बता देंगे Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday अब हमारा next question है कि how many month of year इसका मतलब कि one year में कितने months होते हैं तो आप यहाँ पर बता पाएंगे कि there are 12 months हीने year इसका मतलब कि one year में 12 months होते हैं तो आप months के नाम बताएंगे January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December अब हमारा next question है कि do you know body part इसका मतलब क्या आप body part के बारे में कुछ जानते हैं तो यहाँ पर आप बता पाएंगे कि yes I know हाँ हम body part के बारे में कुछ जानते हैं फिर उसके बार teacher पूछेंगी कि show me your tongue इसका मतलब कि आप अपनी tongue दिखाएंगे अब हमारा जैसे मालेजय पूछ देंगी कि show me your ear तो आप अपना ear दिखाएंगे अब जैसे है show me your eye तो आप अपनी eye दिखाएंगे अब है show me your nose तो आप अपनी nose दिखाएंगे अब हमारा next question है कि मालेजे आप से पूछ दिया चाहेगा इसका मतलब कि 5 पालतू जानवर्स का नाम बताईए मतलब पालतू मतलब यह होता है कि जो हम लोग पाल सकते हैं वो जानवर वो एनिमर्स तो आप यहाँ पर इसली बता पाएंगे कि काउ वो फैलो गोट डॉट कैट अब हमारा नेक्स्ट कोश्चन है कि वाट डस काउ गिव इसका मतलब काउ दूद देती है अब हमारा नेक्स्ट कोश्चन है कि वाट डस गोट गिव अस इसका मतलब कि गोट क्या देती है तो यहाँ आप बता पाएंगे कि गोट गिव अस मेल्क अब हमारा नेक्स्ट कोश्चन है कि वाट डस बुफैलो गिव अस तो आप यहाँ तो आप बता पाएंगे लॉयन, टाइगर, लिपोड और क्या फॉक्स, हुल्फ, तो अब हम इंग्लिज की नेक्स्ट वीडियो में हम आप लोगों को जीरो लेवल से बढ़ाएंगे, जैसे नाउन, हम आपको अगली नेक्स्ट वीडियो में नाउन बताएंगे, तो बहुत स इंग्लिस की वीडियो नहीं डाल पाएंगे तो हम आप लोगोंको 20 उप्पेश प्रास की वीडियो देते रहेंगे और तो दोस्तो अगर आप यह वीडियो पसंद है होगी तो प्लिक दूसरों को कर दीजिए का लाइक और चैनल को कर दीजिए का सब्सक्राइब और बिल एकिंग को ज़रू दुबाएगा तक कि आपको मेरी हर एक नई वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के ले जैंड जै भारत